How to fix HDFC Bank VIDC DeskBot App Login Error Problem नमस्कार डोस्तो सुआगर आप सभीका तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Error Network, Please Take Your Network Connection का यह जो प्राबलम है इसको कैसे सॉल्फ कर सकते हैं दोस्तो बैसически जब हम account log in करने के जाते हैं या फिर जब हम account को proceed करते हैं या फिर हम account के अंदर पर जाते हैं तब हमें यह problem देखने को मिर जाते हैं तो log in नहीं कर पाते हैं साfat साथ आपको Netckså का Issue हो जाते हैं तो आज की इस video पर हम करेंगे इस problem को solve वीडियो को शुरू से लेके आन तक देखे जो भी सॉलूशन है उसको फॉलो कीजिए वीडियो शुरू करने से पहले मेक शूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप अनलाइन पैसा कमाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं दोस्तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है अगर आपको इस तरह कोई भी प्रॉब्लम होते हैं मॉबाइल को रिस्टार्ट कीजिए और एक बार चेक करके देखें कि आपका प्रॉब्लम सॉल्फ हो आए या नहीं हो आए अगर दोस्तो फिर भी कोई प्रॉब्लम आते हैं तो आप एक बार एप को अपडेट कीजिए ठीक है एप को अपडेट कीजिए उसके लिए आपको प्ले स्टोर पे जाना है और वही पे जाके इसको अपडेट करना होता है ठीक है प्लेस्टोर में जाएए एप को सर्च कीजेए अपडेट कीजे अपडेट करने के बाद जाएए सेटिंग और यहाँ पर सर्च कीजेए एपे नॉटिफिकेशन एंड अंड यहाँ फे आपको एप ओपन कर लेना है दोस्तो app and notification के जगे पर आपको manage app, install app, app management, app manager, apps करके option मिलेगा तो उसमें जाएए and force stop करके ok कीजिए और उसके बाद दोस्तो mobile data and wifi पे जाए background data enable कीजिए यह दोनो setting को बन करके रखिए अगर on है तो बन कीजिए क्योंकि दोस्तो यहाँ पे लिखा हुआ disable wifi, disable data uses अगर ऐसा लिखा हुआ है तो ही बन कीजिए अगर आपके mobile पे disable mention किया हुआ नहीं है सिर्फ यहाँ पे लिखा हुआ data uses and wifi तो इस setting को on करना होता है ठीक है तो यह इसको follow कीजिए and then mobile को restart कीजिए check करके देखे solve हो जागा आपका problem अगर इससे problem solve हो जाते हैं तो ठीक है अगर इससे problem solve नहीं हो रहा है तो storage and cache पर जाए clear storage ok कर दीजिएगा ठीक है इसका storage clear करके दुबारा से try कीजिए और आपका problem solve हो जागा तो यह है दोस्तो यह भी related solution अभी दोस्तों करते है नेट्रोक solution क्योंकि नेट्रोक का भी issue आ रहा है तो system पर जाए reset option पर जाए reset wifi mobile and bluetooth and then sim select करके reset setting पर click करके mobile password pattern जो भी है भर दीजिए और reset कीजिए अगर आपको network reset setting दुने में दिक्कत होते तो search में जाए ठीक है setting के search वहाँ पर type कीजिए reset network setting तो मिल जाएगा तो एक बार reset कीजिए end and wifi network पर जाए sim network पर जाके network को बन करके on कीजिए उसके बाद preferred network टैप पर जाएए network को switch कीजिए between 2G, 3G, 4G जो अच्छा network है उसको use कीजिए उसके बाद try करे solve हो जगा आपका network problem by any chance अगर network का problem फिर भी solve ना हो तो sim पर जाए access point उसके बाद try dots and then reset to default ये करने के बाद में आप use करके देख सकते या फिर आप ये भी कर सकते network operator पर जाके network को automatic selection कर सकते या फिर manual selection कर सकते इस button को बन करके ठीक है तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर follow up कर सकते तो ये है network solution तो ये दोनों को अगर आप mixture करके यहाँ पर use करेंगे तो problem definitely fix हो जाएगा दोस्तों अमीद करते हैं आपको वीडियो बसने होगा thanks for watching